Darshana Jardosh Ben Minister of State for Railways and Textile हैं और मैडम यहाँ सूरत से तीन बार एमपी रह चुकी हैं और सूरत में जो विधानसभा चुनाव चल रहा है उसमें वो कैंपेनिंग में भी काफ़ी सक्रियता से जुड़ी हुई है। मैडम, 27 सालों से बीजेपी की सरकार है गुजरात में और ख़ास करके साउथ गुजरात तो आपकी कर्मभूमि रही है, जन्मभूमि रही है, तो किस तरह से आपको आशा है कि इस बार फिर 27 सालों के बाद फिर एक बार बीजेपी इस इलाके में अपना वर्चस्व बनाएगी?
गुजरात मॉडल जो है जिसने प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई ने बनाया था और वो पूरे दुनिया को दिखाया था, तो ये मॉडल विकास का मॉडल है और विकास के साथ में Surat is the fastest growing city of the world और स्मार्ट सिटी भी है। यहाँ की पॉपुलेशन मिनी भारत जैसा है और यहाँ लोगों ने डेवलपमेंट देखा है। पुराना शहर कैसा था, बहुत सारे डिज़ास्टर आए, यहाँ पे प्लेग भी आया, बाढ़ भी आई, भूकंप भी आया, लेकिन एक फिनिक्स पंखी की तरह लोग खड़े हो गए अपने बिजनेस के हिसाब से, डायमंड और टेक्सटाइल सिटी के हिसाब से लोगों को ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस जो चाहिए वो सिस्टम यहाँ पे है। यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर है, द सिटी ऑफ फ्लाईओवर है, सिटी क्लीन सिटी है, तीन बार उनको अवार्ड मिल चुका है क्लीन सिटी का। और यहाँ की पॉपुलेशन नरेंद्र भाई को बहुत प्रेम करती है। आ, मैं पहली चुनाव जब लड़ी तब से लेके आज तक मेरा ग्रो बढ़ता गया। मैं चौदह में पाँच लाख तैंतीस हज़ार वोटों से, इसके बाद में पाँच लाख नब्बे हज़ार से, तो 76% वोट बीजेपी को मिलते हैं। माने हंड्रेड में से 76 वोट बीजेपी के मानने वाले लोग हैं यहाँ पे।
लेकिन पिछले चुनाव में अगर देखें तो साउथ गुजरात में क्या स्थिति थी और इस बार आपको क्या स्थिति लग रही है?
कॉरपोरेशन के चुनाव में पर्सनल इशू के कारण या कोई समस्या ऐसे तो है नहीं, लेकिन आ, थोड़ा बहुत डैमेज हुआ, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये विधानसभा और लोकसभा के चुनाव में उसका पुनरावर्तन होगा। आपने 2017 में भी देखा होगा जीएसटी के टाइम पे पूरा पूरे लोगों को और पूरी पार्टी अपने जो उस समय के सचिव थे वो राहुल गांधी यहाँ पे डटे हुए थे और उन्होंने जीएसटी के ऊपर बहुत राजनीति करी, पूरी टेक्सटाइल मार्केट रोड पर थी, फिर भी कभी भी एक भी सीट गई नहीं, बारह में से बारह, और यही रिजल्ट ये आएगा। इसके बाद में ग्रोथ हुआ, इसके बाद में डेवलपमेंट हुआ, इसके बाद में इतनी सारी डबल इंजन की सरकार, मैं तो कहूँगी सूरत में ट्रिपल इंजन की सरकार है, क्योंकि कॉरपोरेशन में हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ में स्मार्ट कॉन्क्लेव भी यहाँ पे होता है सिटी का। तो और ये जो एरिया हम लोग है यहाँ पे मल्टी मॉडल हब स्टेशन बनने वाला है, जो सूरत से कनेक्टिविटी के नाते बहुत अच्छे से लोगों को जोड़ता है, पूरे देश को जोड़ता है। वंदे भारत ट्रेन यहाँ से जाती है, बुलेट ट्रेन का प्रोजेक्ट चल रहा है और टेक्सटाइल में इतनी सारी पॉलिसीज़ आई है जो मैनमेड फाइबर के ऊपर रिलेटेड है। तो यहाँ की प्रजा खुश है, उनको लगता है कि बीजेपी इज़ अ डेवलपमेंट और इसको वोट देंगे।
एक नए खिलाड़ी आ गए हैं मैदान में, अरविंद केजरीवाल। वो पिछले चुनाव में तो उस तरह से सक्रिय नहीं थे, लेकिन इस चुनाव में उनकी सक्रियता काफ़ी है और उनका यह भी दावा है कि वे बीजेपी के वोट काट रहे हैं। तो क्या आप लगता है कि बीजेपी का वोट वो किन कारणों से काटेंगे?
नहीं, जब उनको मौका मिला कॉरपोरेशन में तो उन्होंने बीजेपी के वोट नहीं काटे, उन्होंने Congress के वोट लिए, क्योंकि ये Congress मुक्त गुजरात है, Congress मुक्त सूरत है, Congress का कुछ यहाँ लेना देना नहीं, तो ये ऑप्शन वहाँ पे चल रहा है। तो ये उनकी मिली जुली भगत है और रेवड़ी वाली सरकार को सब लोग पहचानते हैं। यहाँ पे गुजरात की अस्मिता की बात आती है, डेवलपमेंट की बात आती है, जब महिलाओं के सम्मान की बात आती है, जहाँ से तीन तीन बार महिला के नाते मुझे सांसद तरीके करके भेजा उन्होंने। इसके बाद में यहाँ पे दो एमएलए भी थी, कॉरपोरेशन में मेयर हमारी है, तो महिला सशक्तिकरण के साथ साथ में उनकी योजना भी बहुत हुई। और इसके साथ में मुझे लगता है कि जो आ, ये पार्टी जो महिलाओं का सम्मान नहीं करती, जो हमारे प्रधानमंत्री जी की हंड्रेड ईयर्स की माता को भी राजनीति में घसीटता है, जो अभद्र भाषा बोलता है, उनको प्रजा कभी स्वीकार नहीं करेगी।
लेकिन उन्होंने जो एक लक्ष्मी गणेश की मूर्ति का खेल किया कि नोट पे लक्ष्मी गणेश की मूर्ति लगाई जाए, तो क्या इससे बीजेपी को कोई नुकसान हो रहा है? बीजेपी का वोट कुछ कट रहा है?
दिवाली में ऐसे बहुत सारे मंदिर मंदिर घूमे, यहाँ के अध्यक्ष तो बोलते थे कि ये तो धतिंग है, धर्म के प्रति उनका रुझान सबको पता है और अब मंदिर जाने लगे हैं, तो समस्या उनकी है, बात बात पे बदल जाना। कल मैं मैंने देखा उन्होंने आके टेक्सटाइल के बारे में कुछ बोला, तो मैंने सोचा कि यहाँ बहुत सारी भीड़ होगी जहाँ टेक्सटाइल के, क्योंकि मैं तो टेक्सटाइल मंत्री हूँ, मैं यहाँ के लोगों को पहचानती हूँ। मैंने पीयूष जी आए थे तो हम लोगों ने सभी सेक्टर से बात की, तो ना तो सिर्फ आके वादा करके मीडिया से कनेक्ट करके, मतलब उनकी पूरी फिल्म चलती है मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर, ज़मीन धरा पे वो लोग है ही नहीं और वहाँ से लोगों को पता है कि ये झूठ की सरकार चलने वाली नहीं है।
हाँ, मेरा आखिरी सवाल है मैडम कि ये जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है या डायमंड इंडस्ट्री है, कोविड के समय इनको काफ़ी नुकसान पहुंचा था और उसके चलते बेरोजगारी भी काफ़ी फैली थी। अभी आपकी सरकार यहाँ किस तरह से उनको कंपेंसेट किया है और किस तरह से रोजगार बढ़ा है और आगे क्या करेंगे आप?
सबसे ज़्यादा कोविड के समय में हेल्प वाली ट्रेनें सूरत से चली, 700 ट्रेनें गई, कैसे वापस लोग आए अपने काम पे चढ़ गए वो किसी ने नहीं देखा। यहाँ पे जो आ, सबसे ज़्यादा रेवेन्यू देने वाला जो टेक्सटाइल सेक्टर है और इसके साथ में लोग जो एग्रीकल्चर के बाद में सबसे ज़्यादा रोजी रोटी मिलती है, यहाँ से आप हर एक मिनी भारत कहा जाता है। अब हर एक ब्रांड के लोगों को पूछ लीजिए वो सेटिस्फाइड है, क्योंकि जब कोविड के समय में अचानक चले गए, बाद में उन्हें लगा कि ये यहाँ पे अच्छा है। जो श्रम कार्ड हमारे बने वो भी बहुत अच्छे से बने कि श्रम कार्ड के कारण अभी उनको रेशन, सरकार की सबसे बड़ी अन्न सहाय योजना यहीं से चलती है। इसके साथ साथ में कोविड वैक्सीनेशन में वी आर ऑन टॉप, तो मुझे नहीं लगता कि ये कोई इशू यहाँ पे चलेगा, क्योंकि लोग खुश हैं, यहाँ से श्रमिक खुश है, यहाँ से लोग डायमंड, टेक्सटाइल और जरी भी उद्योग है, घर पे भी लोग काम करते हैं, महिला भी काम करती है, तो इसका प्रभाव रहेगा।
तो देखना होगा कि फर्स्ट फेज का चुनाव एक दिसंबर को है और उसके बाद काउंटिंग पाँच दिसंबर को सेकेंड फेज के चुनाव के बाद आठ को काउंटिंग होगी। देखना होगा कि मैडम के जो दावा है और अरविंद केजरीवाल और Congress के साथ जो इनकी लड़ाई है उसमें कौन जीतता है। Sansad TV के लिए सूरत से कैमरा पर्सन राज ठाकुर के साथ मैं Akhilesh Suman.